And welcome to our channel firefighting and engineering. स्वागत है आपका हमारे YouTube channel firefighting engineering में। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं metal scrap rate today. आज की डेट में जो metal scrap ka rate है उसकी डिटेल्स हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। भारत के तकरीबन हमने 20 से 25 शहरों को पिक किया हुआ है और उन सारे शहरों में अभी metal scrap का क्या rate है उसके बारे में हम पूरी डिटेल में समझेंगे। साथ ही साथ और किन किन चीज़ों पे हम डिस्कशन करने वाले हैं एक बार उसका समरी देख लेते हैं कि आगे इस वीडियो में हम क्या क्या जानकारियाँ आपको देने वाले हैं। सबसे पहले हम जो बात करेंगे रेट की, वो होगा अपडेटेड रेट, यानी जो रेट हम आपको आज बताने वाले हैं वो आज के रेट का रेट रहेगा। और साथ ही साथ हम आपको कंपैरिजन दिखाएंगे, यानी कि लास्ट वीक में क्या रेट था उससे हम कंपेयर करके दिखाएंगे कि लास्ट वीक में क्या रेट था और उसके कंपैरिजन में इस समय क्या रेट है, यानी कि जो रेट कंपैरिजन रहेगा कि रेट में उछाल आया या फिर रेट में गिरावट आई, आप उसको क्लियरली देख सकते हैं। gst की अगर बात करते हैं तो किसी भी रेट में हमने gst को ऐड नहीं किया है। सारे रेट में आपको 18% अलग से gst ऐड करनी पड़ेगी। जो यूनिट रहेगा वो रहेगा पर मैट्रिक टन के हिसाब से, यानी जो भी रेट हम आपको बताएंगे इस वीडियो में उसकी यूनिट होगी टन के हिसाब से। वीडियो में हम फोरकास्टिंग की बात करेंगे कि आगे आने वाले दिनों में क्या उम्मीदें लगाई जा सकती हैं कि रेट में क्या-क्या चेंजेस होगा, और साथ ही साथ वीडियो के अंत में देखेंगे कि जितने भी सारे शहरों को हमने डिस्कशन किया हुआ है उन सारे शहरों में सबसे सस्ता रेट कहाँ पे रहा है और साथ ही साथ सबसे महंगा रेट किस शहर में रहा है। ये सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं पूरी डिटेल से। अब चलते हैं सीधे आपको रेट की तरफ लेके और बात करते हैं कि किन किन शहरों में क्या क्या metal scrap ka rate बना हुआ है। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे मंडी गोविंदगढ़ की, तो मंडी गोविंदगढ़ में अभी metal scrap ka rate बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पिछले हफ्ते में भी यही रेट था, यानी कि यहाँ पे भी रेट में कोई चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं। जो भी रेट था वो एज इट इज़ बना हुआ है। इसके बाद बात करते हैं जयपुर की। जयपुर में metal scrap ka rate अभी चौंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। प्रीवियस वीक में यहाँ पे रेट था चौंतीस हज़ार छः सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन, यानी कि रेट में जो चेंजेस आए हैं बस सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन के हिसाब से चेंज आए हुए हैं। इस वीडियो में जो भी हम रेट डिस्कस करने वाले हैं वो एक लमसम रेट रहेगा, यानी कि एग्जैक्ट प्राइस से थोड़ा सा थोड़ा सा चेंजेस आपको देखने को मिल सकता है और किसी भी रेट में हमने gst को ऐड नहीं किया हुआ है। बात करेंगे अगर हम भावनगर की, तो भावनगर में metal scrap ka rate बत्तीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है और जो पिछले हफ्ते रेट था वो था तकरीबन बत्तीस हज़ार दो सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन, यानी कि रेट में अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ पे भी बहुत ही मामूली सा चेंज देखने को मिला है। इसके बाद बात करते हैं दुर्गापुर की। दुर्गापुर में metal scrap ka rate पैंतीस हज़ार सात सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट सैंतीस हज़ार तीन सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन था, यानी यहाँ पे रेट में चेंजेस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले हैं और रेट यहाँ पे सस्ता हुआ है।
अब बात करते हैं अलांग की। अलांग में metal scrap का rate छत्तीस हज़ार चार सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट अड़तीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन था। इसी में अगर हम बात कर लेते हैं गुजरात के अहमदाबाद की, तो अहमदाबाद में भी metal scrap का rate लगभग सैंतीस हज़ार सात सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट तकरीबन अड़तीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं कोलकाता की। तो पश्चिम बंगाल के कोलकाता में metal scrap का rate लगभग छत्तीस हज़ार दो सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। कोलकाता में पहले जो रेट था वो था छत्तीस हज़ार नौ सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन, यानी तकरीबन आप देखेंगे तो सात सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन के हिसाब से रेट में यहाँ पे गिरावट आई है। लुधियाना की बात करते हैं, लुधियाना में metal scrap का rate लगभग सैंतीस हज़ार नौ सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है, यानी कि रेट में यहाँ पे भी कंपैरिजन करेंगे तो कुछ खास चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं। अब बात कर लेते हैं मुजफ्फरनगर की। मुजफ्फरनगर में metal scrap का rate लगभग अड़तीस हज़ार आठ सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले का भी रेट देखिए लमसम इतना ही था, यानी कि अड़तीस हज़ार सात सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन। बात करते हैं रायपुर की। रायपुर में metal scrap का rate लगभग पैंतीस हज़ार तीन सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। यहाँ पे भी रेट में कंपैरिजन करेंगे आप तो ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे, यानी कि रेट यहाँ पे लगभग वही बना हुआ है। बात कर लेते हैं भारत की राजधानी दिल्ली की। तो दिल्ली में अभी metal scrap का rate लगभग सैंतीस हज़ार तीन सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट लगभग सैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन था, यानी कि लास्ट वीक में करीब पाँच सौ रुपये यहाँ पे रेट में गिरावट देखने को मिली है। बात करेंगे अगर हम जालना की, तो जालना में metal scrap का rate लगभग पैंतीस हज़ार तीन सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट लगभग छत्तीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ था। इसमें हैदराबाद की बात कर लेते हैं। हैदराबाद में metal scrap का rate लगभग पैंतीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है, यानी कि रेट में अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिले हैं। ये बात हुई हैदराबाद की। अब आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे इसी में जम्मू की। तो जम्मू में अभी metal scrap का rate लगभग तैंतीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट लगभग तैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन था, यानी कि रेट में यहाँ पे भी गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। ज़्यादातर जो भी शहर हैं हर जगह पे रेट लगभग गिरे हुए हैं। चेन्नई की अगर बात करते हैं तो चेन्नई में भी metal scrap का rate लगभग तैंतीस हज़ार तीन सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट लगभग पैंतीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ था। अब आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं मुंबई की। तो मुंबई में metal scrap का rate लगभग चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट लगभग चौंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन था। रेट में यहाँ पे भी दो सौ रुपये पर मैट्रिक टन के हिसाब से गिरावट देखने को मिली है।
इसके बाद बात करते हैं उत्तर प्रदेश के कानपुर की। कानपुर में metal scrap का rate लगभग इकतीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पिछले हफ्ते यहाँ पे रेट लगभग बत्तीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ था। ये बात हुई कानपुर की। अब आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश के इंदौर की। इंदौर में metal scrap का rate लगभग चौंतीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट लगभग चौंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन था, यानी कि पाँच सौ रुपये का प्रति मैट्रिक टन के हिसाब से यहाँ पे भी गिरावट देखने को मिली है। बात कर लेते हैं गाज़ियाबाद की। गाज़ियाबाद में metal scrap का rate लगभग सैंतीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है। पहले यहाँ पे रेट लगभग सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन था। ये सारी बात हुई चेंजेस के बारे में, रेट में क्या क्या चेंजेस देखने को मिले हैं और क्या क्या एग्जैक्ट चेंज है। एक बात और बता देते हैं आपको, अगर इन सारे शहरों में अगर आपका शहर नहीं था तो आप हमें कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं कि आपके शहर का क्या नाम है और आपके शहर में क्या भी रेट बना हुआ है, उसके बारे में हम कमेंट के ज़रिए बता देंगे कि आपके शहर में अभी क्या रेट बना हुआ है। क्योंकि भारत के बहुत सारे शहरों को हमने इस वीडियो में पिक किया हुआ है और बहुत सारे ऐसे शहर हैं जो कि छूट गए हैं, क्योंकि सारे शहरों को एक ही वीडियो में कवर कर पाना काफ़ी मुश्किल हो रहा था, इसलिए हमने जो मुख्य शहर थे भारत के करीब बीस पच्चीस शहर, उसको हमने इस वीडियो में ऐड किया हुआ है। लेकिन अगर आपका शहर छूट गया तो आप कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं हमें। अब बात कर लेते हैं इन सारे शहरों में जो सबसे मोस्ट एक्सपेंसिव जो सिटी था, जहाँ पे scrap का rate सबसे ज़्यादा था, वो रहा मुजफ्फरनगर, जहाँ पे scrap का rate लगभग अड़तीस हज़ार आठ सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन था। और इन सारे शहरों में जो सबसे सस्ता रहा वो रहा कानपुर का rate, जो कि इकतीस हज़ार रुपये प्रति मैट्रिक टन के हिसाब से रेट बना हुआ था। फोरकास्टिंग की बात कर लेते हैं कि ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि आगे आने वाले दिनों में रेट में कुछ खास चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे, यानी कि रेट लगभग बराबर रहेगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसे लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे जल्दी ही एक नए वीडियो में। Thank you so much.